हेलो गाइस स्वागात आप सबका तो आज हम बात करें कि आदानी इनर्जी सोल्यूशन की और दोपेर में इसके उपर हमने चर्चा की थी तभी जो है एक 1070 के आसपास का जो प्राइस एक रिजिशन बना हुआ था कल भी हमने चर्चा की थी जब तक इसके पार नहीं जाता त तो मतलब कि यहां पर ऐसा लग रहा था और यहां पर अगर आप देखेगे मुश्किल से पिछले दो दिनों में यहां पर थोड़ा सा जूम करकर देखें दो दिन अगर देखे तो इसके उपर निकला वहां पर ठीका लेकिन आज के दिन वापस से यह नीचे आ गया और कई से थोड़ा सा जो है यहां पर यह मतलब की इसके अंदर यह करेक्शन आने की जो है आज मतलब की मतलब की करेक्शन आया होगा क्यूंकि बाजार अगर देखे तो कहीं ना कहीं निप्टी ऐसा लग रहा है कि अपने एक रजिस्टर्न एरिया के आसपास पहुंचा है और दो पहले ही जो है कई शेर थोड़ी सी इसके अंदर जो है पहले से ही थोड़ी बहुत प्रॉफिट बूगिंग आ जाती है इसा मतलब की संभावना की बात करें तो क्यूंकि कई बार जो है निवेशक जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं वह बाजार को भाप लेता है मतलब की एक संभावना की बात करें थो असा मुझे लग रहा है तो कई बार इसा भी हो सकता है आज अगर देखेंगे तो गिरावट भी अगर देखें अच्छी खासी हुई साड़े-3 पसंद के आसपास की और पूरा वीडियो जरुर देखेंगा छोटा सा वीडियो है यहां पर देख बनाई थी तब वो वीडियो अभी भी मुझू थे आप चाहे तो देख सकते हैं यहाँ पर कि इसके अंदर जो है करेक्शन आ सकता है इस लेवल के आसपास बारा सो साढ़े बारा सो के आसपास रेजिस्टेंट दिख रहा था तब जो है आरेसाई और सब मतलब के एक ओवरब अभी 57% की तो डिलेवरी वल्यम अभी भी अच्छा कासा यहाँ पर उठ रहा है तो यहाँ लग रहा है कि कई ना कई अभी इसके अंदर हो रहा है और 15 मिनट का चार्ट जब हम इसका देखते हैं तो यहाँ पर एक हलकी सी चिंता का विश्य यहाँ पर यहाँ पर आप लिख वाली आई है तो हो सकता है कि इंट्राडे प्लेयर से की हो या फिर मतलब की कुछ कल भी यह जो है गिरावाट आखिर माई है तो यह थोड़ी सी गिरावाट और आने के संभाव ना हो सकती है तो सपोर्ट कहां पर मिल सकता है वो भी हम देखेगे साथ-साथ अब पहल इसके अंदर ऐसा लग रहा है क्योंकि यह फाइव और नाइन डेस के मुवी एवरेज के ऊपर नहीं निकल रहा था वहाँ पर उसके ऊपर जाने में जो है थोड़ी सी मटलब की तकलिप हो रही थी आसा लग रहा है और MSCD का भी जो है एक बेरिस क्रॉस ओवर हुआ था उस 92 के आसपास जो इसने सपोर्ट भी लिया था उसके बाद एक अच्छी कासी रेली भी आई इस हपते अगर देखे तकरीबन वहां से एक अजार और 80 के रुपे के आसपास यह गया था तो अगर दुबारा यह लेवल अगर यह रिटेस करता है तो हो सकता है कि मतलब कि अगर अगर उपर गया था लेकिन सुक्रवार आते आता है जो है इसके नीचे इसने क्लोजिंग दिए यह जो ग्रीन कलर की कैंडल है उसके बाद लगा तैर जो है यह इस हपते यह जो बड़ी रेड कानर है वहां पर भी इसने इसी लेवल के आसपास रजिस्टन फेस किया और इ यह एक तो यह जो है यह थो जो है यह 200 दिनों का मुविंगे उनको पार करेगा तो जो है तेजी आने की संबब नहों सकती है और वाइस थोड़ा सा कंसूलेडेशन या प्रॉफिल बुकिंग आने की संबब नहों सकती है जैसे कि यहाँ पर अभी तो फिलाल यह जो है 200 दि दिन और आज के दिन वापस से इसके उपर जाने की कोशिच की लेकिन यह तो आपर टिक नहीं पा रहा है कहीं नहीं और यह लेवल है एक अजार सतर के आसपास का तो यह अभी जो है दोनों के दोनों रिजिस्टेंट बने हुए है दोसो दिनों का मुविंगे विरेज और इसके उपर नज़र रख सकते हैं अभी यह 926 के आसपास है थोड़ा थोड़ा यह अभी वी उपर आ रहा है लेकिन इसी जोन के आसपास 925 यानि कि सवा 900 से 900 रुपे का जोन है वो एक अच्छा स्पोर्ट इसके लिए बन सकता है अगर गिरावाट आती है तब की बात है उ जैसे कि सवे रह दोपेर में हमने चर्चा के थी तब जो है इसी मिडल लाइन के आसपास काम कर रहा था पिछली बार मैंने बोला था कि यहां से यह बाउंस बेग ले सकता है और तब जो है यह जो इसकी मिडल लाइन है नीचे थी यहां पर यहां पर इसने बाउंस बेग अब जासा पेखक के अंदर और अब की बात की थी कई दिरों से चपचा करें कि अब जो है क्योंकि इसको इसने तोड़ा है हाला कि हो सकता है कि यहां पर थोड़ा सा मतलब कि संभलने की कोषिश करें कल के दिन कल का दिन एक बनता है फिर भी लेकिन अगर देखे तो यह अब इसकी जो यह निचली लाइन है, सपोर्ट की बात करें, तो यहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है, अभी यह नीचे है, लेकिन यह जो है अभी उपर आ रही है, आने वाले दिनों में ऐसा लग रहा है कि यह 900-900 रुपे तक आ सकती है, इसकी बुलिंजर बेंग की अभी एक रहा है, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, तो इसकी लेवल के आसपास, 1200-200 रुपे के आसपास, तीन दिन लगा तार इसने वहाँ पर रहाँ पर रहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आप देख सकते एक, बुलिंजर बेंग का जो यह इंडिकेटर ने काफी अगर इस हपते की अगर आप बात करें, तो यहाँ पर इसकी जो ऊपरी लाइन है, 1076, बिल्कुल उसी लेवल के आसपास जो है, इसने कल एक रेजिस्टर फेस किया था, वहाँ से एक अच्छी कासी इसके अंदर गिरावड देखने को मिली, जो है यह थोड़ा सा ऊपर था उसके बाद थोड़ा सा हलका सा नीचे आया है, और कल का दिन थोड़ा सा इंपोर्टन भी रह सकता है, कि कल यह कैंडल कैसी बनती है, पूरे हपते की यह भी देखना बनता है अभी, और आगे हम देखे, तो यहाँ पर भी इसका डेली चाट के उपर, अब इसका M.A.C.D. तो यहाँ पर भी अगर आप देखेगे, एक bearish crossover यहाँ पर हो चुका था, तब ही हमने चर्चा की थी, कि इसके अंदर अब थोड़ी से strength की कमी दिख रही है, हला कि यह bearish crossover थोड़ा सा इतना, मतलब कि strong नहीं था, यहाँ पर यह जो पहला बार था, वो इतना बड़ा नहीं लेकिन अभी भी आज के दिन की अगर बात करें तो यहाँ पर जैसे कि आप देखें, वापस से कल गुलाबी कलर की candle बनी थी, एक हलकी सी, यह जो blue कलर की लाइन है, उपर मुढ़ने की कोशिश हुई थी है, लेकिन आज फिर से यह red कलर की बार बनी है, और कल के मुकाबले थोड़ी सी बड़ी बनी है, तो वापस से इन दोनों ही जो यह line है, इसके बेच में जो है gap जो है थोड़ा सा बड़ा है, अब यहाँ पर आगे देखते है इसके RSI, तो RSI जो है 60 के नीचे है, अभी 54 के आसपास है, स्टेंथ की थोड़ी सी कमी यहाँ पर दिख रहे है, य हमने कहीं बार चल्चा की है, तो थोड़ा थोड़ा खरीद दे, मतलब कि अच्छी स्टेटेजी यह रह सकती है, कि मतलब कि मुझे सा लग रहे है कि थोड़ा थोड़ा करके खरीदना या थोड़ा थोड़ा करके बेचना, वो एक अच्छी स्टेटेजी रह सकती है, इसके कि एक तो यह 1000 रुपे का जोन कि एक जो है राउंट फिगर नमबर है उसके नीचे देखे तो एक 980 रुपे का आसपास का जोन पिछली बाल इसी लेवल का आसपास इसने सपोर्ट लिया था तो यह नजदी की सपोर्ट दोनों यहां पर दिख रहे हैं उसके नीचे की अगर बात करें तो जैसे कि यह 950, 925 और 900 रुपे का जो जोन है यह एक जो है इसके लिए सपोर्ट नेक्स बन सकते हैं अगर इन दोनों यह लेवल को तोड़ता है तब की बात है और यह बात हो रही है इसके ओपर डेली टेक्निक का चार्ट के ओपर अनालिसिस तो करते ही है कल yogurt मार्केट के ओपर इसके ओपर तर्चा होगी अब अगर इसके के बात करें कि बाउंस बेक आता है तो पहला रेजिटर इसको कहा पर मिल सकता है तो मुझे असा लग रहा है कि अब जो है तो सभी सपोर्ट और रजिस्टेंट के उपर जो है नजर रख सकते हैं तो आज के वीडियो में इतनी है अगर अच्छा लगा दो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें कल वापस से इसके उपर चल चाहोगी और extended disclaimer जो कि मैं हमेशा देता हूँ